एडिट डेटा लिस्ट। हमने ये तो सीख लिया कि एक लेटर को लिस्ट के साथ कैसे कनेक्ट करना है, लेकिन अगर हमें लिस्ट में कोई तब्दीली या इजाफा करना हो तो ये कैसे मुमकिन होगा?
लिस्ट को एडिट करना बहुत आसान है और इसमें किसी रिकॉर्ड को ऐड या डिलीट करना और भी सहल है।
हमारे सामने वही लेटर है जिसको अभी थोड़ी देर पहले एक डेटा लिस्ट के साथ मर्ज किया था। मेलिंग टैब में हमें स्टार्ट Mail Merge का मेन्यू बार भी नजर आ रहा है।
इस मेन्यू बार में बाएं जानिब से तीसरे नंबर पर एक बटन है जिसका नाम एडिट रेसिपिएंट लिस्ट है। हम इसको क्लिक करते हैं।
आप देख रहे हैं कि हमारे सामने वही लिस्ट आ गई है जिसमें तमाम स्टूडेंट्स के मेलिंग एड्रेसेस हैं। यहां से हम इस लिस्ट में नए रिकॉर्ड्स में इजाफा, किसी रिकॉर्ड में तब्दीली या फिर एक रिकॉर्ड को मुकम्मल तौर पर डिलीट भी कर सकते हैं।
अगर किसी रिकॉर्ड में कुछ तब्दीली करना है तो पहले इस लिस्ट में से इस पर क्लिक कर लेते हैं ताकि वो सिलेक्ट हो जाए और फिर इस विंडो में नीचे मौजूद डेटा सोर्स के नीचे वाले बॉक्स में जो students.mdb लिखा हुआ है, इसको सिलेक्ट करने के बाद एडिट के बटन पर क्लिक करते हैं।
एडिट के बटन पर क्लिक करते ही हमारे सामने एडिट डेटा सोर्स का डेटा एंट्री फॉर्म ओपन हो गया है। ये वही फॉर्म है जिसमें हमने पहली मर्तबा स्टूडेंट्स की तमाम डिटेल टाइप की थी।
यहाँ से हम किसी भी फील्ड का डेटा दुरुस्त कर सकते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, हमने सिटी की फील्ड में शहर का नाम तब्दील कर दिया है।
इसी विंडो में नीचे की जानिब आपको न्यू एंट्री का बटन नजर आ रहा है। जब आप कोई नया रिकॉर्ड शामिल करना चाहें तो इस बटन पर क्लिक करके डेटा एंटर कर सकते हैं।
एक रिकॉर्ड को मुकम्मल तौर पर डिलीट करने के लिए आप ये डिलीट एंट्री का बटन इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ख्याल रहे कि आप जिस रिकॉर्ड को डिलीट करना चाहते हैं वो आपको ऊपर मौजूद फील्ड्स में नजर आ रहा होना चाहिए। जो रिकॉर्ड ऊपर मौजूद फील्ड्स में नजर आ रहा होगा सिर्फ वही डिलीट हो सकेगा।
जब आप रिकॉर्ड डिलीट करना चाहेंगे तो आपसे कंफर्मेशन मांगी जाएगी कि क्या आप इस एंट्री को डिलीट करना चाहते हैं या नहीं। येस के बटन पर क्लिक करने से रिकॉर्ड डिलीट हो जाएगा।
अगला बटन फाइंड का है। इसके ज़रिए हम बहुत से रिकॉर्ड्स में से मतलूबा रिकॉर्ड तलाश कर सकते हैं। इस बटन पर क्लिक करके हम फाइंड एंट्री की एक छोटी सी विंडो ओपन कर लेते हैं।
हमें रिकॉर्ड से मुतालिक कोई भी लफ्ज याद हो तो फाइंड के सामने बॉक्स में टाइप करते हैं और फाइंड नेक्स्ट के बटन पर क्लिक कर देते हैं।
ये देखिए, हमने एक स्टूडेंट का नाम टाइप करके फाइंड नेक्स्ट का बटन क्लिक किया था, तो हमें पहली वाली विंडो में इस स्टूडेंट का रिकॉर्ड नुमाया करके दिखाई दे रहा है।
सॉर्ट और फिल्टर की ऑप्शन भी हमारे लिए बहुत कारामद साबित होती है। जब हमें एक तवील रिकॉर्ड लिस्ट में से कुछ मखसूस रिकॉर्ड चाहिए हों तो हम इस फीचर को इस्तेमाल करते हैं।
आइए देखते हैं कि ये फीचर कैसे काम करता है। इसके लिए हमें इस ऑप्शन पर एक मर्तबा क्लिक करना है।
हमारे सामने फिल्टर एंड सॉर्ट की एक विंडो ओपन हो गई है। हमें फिल्टर रिकॉर्ड्स की टैब में इस वक्त एक मखसूस शहर का रिकॉर्ड देखना है।
लिहाजा हम फील्ड के सेक्शन में ड्रॉप डाउन लिस्ट को ओपन करते हैं और सिटी की फील्ड को सिलेक्ट करते हैं।
अगला सेक्शन कंपैरिजन का है। इसके नीचे मौजूद ड्रॉप डाउन लिस्ट में से हम इक्वल टू की ऑप्शन को सेलेक्ट करते हैं। आखिरी सेक्शन जो कि कंपेयर टू का है, वहां हम शहर का नाम टाइप कर देते हैं।
अब इस सारी बात का मतलब ये बन रहा है कि सिटी की फील्ड में जहां भी इस मखसूस शहर का नाम नजर आए, कंप्यूटर हमें वो तमाम रिकॉर्ड्स निकाल कर दिखाए।
जैसे ही हम ओके के बटन पर क्लिक करेंगे तो वापस अपने फॉर्म पर आ जाएंगे। और ये देखिए, यहाँ टोटल एंट्रीज लिस्ट की तादाद हमें पहले से कम इसलिए नजर आ रही है क्योंकि फिल्टर करने के बाद रिकॉर्ड्स कम हो गए हैं। सिर्फ यही रिकॉर्ड्स ऐसे हैं जिनमें हमारे मतलूबा शहर का नाम है। आपने कुछ नोट किया? हमने सिटी की फील्ड को फिल्टर किया था तो इस जगह जो ड्रॉप डाउन एरो बना है इसका रंग ब्लू हो गया है। ये इस बात की पहचान है कि ये फिल्टर्ड फील्ड है।
इस लिस्ट को वापस अपनी हालत में लाने के लिए हम इस ड्रॉप डाउन एरो पर क्लिक करते हैं तो एक लिस्ट ओपन हो जाती है। हम इसमें मौजूद ऑप्शन ऑल पर क्लिक करते हैं।
ये देखिए, एक लम्हे में लिस्ट की हालत तब्दील हुई और तमाम रिकॉर्ड्स वापस अपनी असल हालत में आ गए।
इस लिस्ट को फिल्टर करने के अलावा हम इसे सॉर्ट भी कर सकते हैं, यानी हरूफ तहज्जी के एतबार से तरतीब में ला सकते हैं।
इसका तरीका भी बहुत आसान है। हमें सिर्फ ये करना है, जिस फील्ड को हम सॉर्ट करना चाहते हैं उसके कॉलम लेबल पर एक मर्तबा क्लिक करें।
ये देखिए, जब हम माउस पॉइंटर की मदद से कॉलम लेबल पर क्लिक करते हैं तो तमाम डेटा एक लम्हे में तरतीब में आ जाता है।
अगर दोबारा क्लिक किया जाए तो तरतीब उलट जाती है, यानी अगर पहले असेंडिंग ऑर्डर था तो दोबारा क्लिक करने से डेटा डिसेंडिंग ऑर्डर में चला जाता है।
जब हम एक लेटर को डेटा लिस्ट या एड्रेस लिस्ट के साथ कनेक्ट कर लेते हैं तो फिर उसके बाद बारी आती है डॉक्यूमेंट मर्जिंग की।
ये वो फेज है जिसके रिकॉर्ड्स को एक एक करके मेल लेटर के साथ मर्ज यानी मिला दिया जाता है।
हर रिकॉर्ड हमारे मेल लेटर के साथ मर्ज होने के बाद पर्सनलाइज्ड लेटर बनाता है।
पर्सनलाइज्ड लेटर से हमारी मुराद वो लेटर है जो हम किसी स्टूडेंट को भेज सकेंगे।
जब ये लेटर उस स्टूडेंट तक पहुंचेगा तो उसे यही लगेगा कि ख़ास तौर पर उसी के लिए बनाया गया है।
जबकि ये बात सिर्फ हमें मालूम है कि ये बहुत सारे लेटर्स Mail Merge के जरिए तैयार किए गए हैं।
जब हम एक लिस्ट को लेटर के साथ मर्ज करेंगे तो वर्ड प्रोसेसर एक नई डॉक्यूमेंट बनाएगा, जिसमें हर नए पेज पर आपको एक स्टूडेंट के लिए लेटर तैयार मिलेगा।
ये काम करने के लिए हम मेलिंग टैब में से फिनिश एंड मर्ज के बटन पर माउस पॉइंटर से क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद हमारे सामने जो लिस्ट ओपन होती है उसमें से हम एडिट इंडिविजुअल डॉक्यूमेंट्स पर क्लिक करते हैं।
हमारे सामने एक छोटी सी विंडो ओपन हो गई है, जिसमें तीन ऑप्शंस हैं।
पहली ऑप्शन ऑल की है, जिसका मकसद ये है कि तमाम रिकॉर्ड इस्तेमाल किए जाएं और सबके लिए लेटर बनाया जाए।
करंट रिकॉर्ड की ऑप्शन का मतलब ये है कि इस वक्त जो रिकॉर्ड हमें स्क्रीन पर नजर आ रहा है, सिर्फ उसका लेटर तैयार हो।
और आखिरी ऑप्शन में आप रिकॉर्ड नंबर की रेंज बता सकते हैं। मसलन रिकॉर्ड नंबर वन से लेकर 16 तक जितने भी स्टूडेंट्स हैं सिर्फ उनके लिए लेटर तैयार किया जाए।
फिलहाल हम ऑल की ऑप्शन के साथ ही डॉक्यूमेंट मर्ज करवाएंगे। इसके लिए हमें ओके के बटन पर क्लिक करना है।
ये लीजिए, चंद लम्हों में वर्ड प्रोसेसर ने तमाम रिकॉर्ड्स को स्टूडेंट के नाम और एड्रेस के साथ पर्सनलाइज्ड लेटर की शक्ल में तैयार कर दिया।
आपको बताते चलें कि ये एक नई डॉक्यूमेंट है जिसका नाम लेटर वन है। इस डॉक्यूमेंट को आइंदा इस्तेमाल करने या इसके प्रिंट आउट लेने के लिए आपको इसे सेव करना होगा।